जय श्री राम दोस्तों तो आज हम लोग जा रहे हैं अयोध्या में। अयोध्या में हम जा रहे हैं राम की रसोई और ये पड़ता है Amawa Ram mandir में। और Amawa Ram mandir है आपका ये जन्मभूमि के जस्ट पहले, आप जब जन्मभूमि एंटर करने जाएँगे उससे पहले Amawa Ram mandir पड़ता है। तो ये देखिए यहाँ Amawa Ram mandir है और यहाँ पर बहुत स्वादिष्ट, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भोजन कराया जाता है। तो सबसे पहले भोजन के लिए हम, हमने जो अभी आपको काउंटर दिखाया था वहाँ से आपको टिकट लेनी होगी अपना आधार कार्ड दिखाकर। आप आधार कार्ड दिखा, दिखाएँगे और अपना टिकट लेंगे। और आप चाहे जितने लोग हों, एक लोग अपना आधार कार्ड दिखा दीजिए और आपको टिकट मिल जाएगा। ये देखिए एंट्री हम लोग कर रहे हैं, ये हमारा टिकट उन्होंने लिया, हम पाँच छः लोग थे, एक ही टिकट में काम हो गया हमारा। Then after आप ये देखिए अंदर इंटीरियर का यहाँ पर है और यहाँ हम लोग बैठ गए। बैठने की बहुत अच्छी व्यवस्था थी, बहुत साफ़ सफाई थी, हमें स्टील की प्लेट में और हमारा जो भोजन था बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट था। तो हम आपको फूड दिखाते हैं। तो यहाँ पर हमें एक मिक्स वेजिटेबल मिला था जिसमें I think गोभी, आलू और मटर और न्यूट्री वगैरह सब कुछ थे। और एक बहुत ही अच्छा खाना, मतलब आलू टमाटर की सब्ज़ी थी जो कि मुझे सबसे अच्छी लगी, तो बेस्ट पार्ट, सब्ज़ी बहुत अच्छी थी। इसके अलावा पूड़ियाँ मिली हैं, आप जितना चाहो उतना ले सकते हो। पूड़ियाँ बहुत अच्छी थी, मोयन वाली पूड़ी थी, कुरकुरी सी। और राइस है, दाल है। इसके अलावा आपको फ्रायर्स और पापड़ भी मिलते हैं। And this is the best part, क्योंकि कहीं भी लंगर या फिर भंडारे में जल्दी देखने को नहीं मिलता है ये सारी चीज़ें, तो वो बहुत अच्छा लगा। और खाना बहुत ज़्यादा टेस्टी था, हम लोगों ने बहुत ज़्यादा enjoy किया। आप जितना चाहो उतना ले सकते हो और सफाई, हाइजीन तो बहुत ज़्यादा थी, मज़ा आ गई। मतलब मुझे देख के मुझे लगा नहीं था अयोध्या में ऐसी भी प्लेसेस हैं, बट ये स्टिल है। ये देखिए ये मंदिर के अंदर का सीन है, बहुत ज़्यादा प्यारा है, लिटरली बहुत ज़्यादा प्यारा है। ये देखिए सभी लोग बैठ के खाना खा रहे हैं। परिसर बहुत बड़ा था, जिसको जहाँ जगह मिलती है आराम से बिठा दिया जाता है, आराम से फ़ैन वगैरह की व्यवस्था है अच्छे से और बहुत साफ़ सफाई थी और कार्यकर्ता बिल्कुल लगे हुए थे टाइम से, सबको दे रहे थे, बार बार पूछ भी रहे थे, आप जितनी चा-, बार चाहिए उतनी बार आप ले सकते थे। ये देखिए और हम लोग enjoy कर रहे हैं यहाँ पे सीन के नज़ारे ले रहे हैं। और यहाँ से फिर हम लोग अभी ऊपर जाएंगे। ऊपर आपका ये मंदिर है, भगवान राम के बाल रूप का मंदिर है। ये देखिए हम लोग जा रहे हैं और वहाँ पर एंट्री करेंगे। एंड येस स्टिल अगर आप राम जन्मभूमि जा रहे हैं, आपको भूख लगी है, तो सबसे पहले आप यहाँ पर अच्छे से खाना खा सकते हैं या फिर वहाँ से आकर यहाँ पर आप भंडारे का आनंद ले सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर श्री राम जी का एक बाल स्वरूप का मंदिर है जो कि हम आपको दिखाते हैं। इसमें बहुत ही ज़्यादा प्यारे लग रहा है हमारे भगवान प्रभु श्री राम, ये आप देख सकते हैं। तो एक बार जय श्री राम सबको। एंड सब लोग लिटरली सब लोग जाइएगा, enjoy करिएगा, bhandara बहुत प्यारा था। Thank you so much. जय श्री राम।